प्रयाग राज के उतराव थानक शेत्र के सिठोली गाव में शुक्रवार सुबा लगभग साधे 6 बजे इंडरदेव यादव पुत्र उद्रेश कुमार यादव सुंदर नगर तिराहे से चाई पी कर पैदल घर वापस जा रहे थे। उसी समय एक अग्यात व्यक्ती ने पीछे से पैदल आकर आवाज देकर इंडरदेव को बुलाया रुखने पर उसने पीट पर गोली मार दी और पैदल भागा आगे खड़े नकाब पोश बाइक सवार में उसे बाइक पर बैठा कर फूलपूर की तरफ भाग निकले। गोली की आवाज सुनकर स्वजन ततकाल मौके पर पहुचे और उतराओ पुलिस को सूचना देते हुए S.R.M ले गए। जिसमें उनको गोली लगी है ततकाल उनको इलाज हे तू शहर लाया गया पहले मेडिकल कॉलेज उसके उपनांत उनके परिजनों के रिक्वेस्ट पे नीजी अस्पताल में उनका इलाज कराया जा रहा है। गटना के शानबीन की जा रही है। शुवाती दोर में जो उनसे पूछताच हुई है तुन्होंने दो नाम बताएं उनको ठाने पर लाके उनसे पूछताच की जा रही है। गटना में अभी तहरीर प्राप्त नहीं हुई थी ताप तहरीर और समस्ति साक्षों के आधार पर इसमें आगे की विदिकारवाई सुनिश्चित की जाएगी। इंद्रदेव पेशे से जिला न्यायाले में अधिवक्ता है।